फतिहाबाद में लागतर हो रही बारिश के चलते फसले खराब हो रही है इसके बाद अप किसानों ने मौरचा कोल दिया है किसानों का कहना है कि सरकार खराब हुई फसलों का 50,000 रोपे पर ती एकडमों आप जाते वहीं बारिश के कारण जिन मजदूरों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है और उनका रूजगार चिन गया है उन्हें भी पीस हजार रुपय परती एकड़ मुआव जाती आ जाए इसकी मांग को लेकर पगड़ी सम्हाल जट्टा किसान संगठन की अगवाई में आज किसान लगुसची वाले पहुंचे और जम कर नारे बाजी भी की वहीं किसानों की टोहाना में जो गाड़ी चोरी होई थी उस मामले में भी ग्यापन दिया गया किसानों की द्वारा अब लगुसची वाले के बाहर धरना शुरू कर दिया गया है किसानों का कहना है कि यह निचित काले धरना अब लगुसची वाले के मुख्य गेट पर रह इसलिए सरकार को चाहिए कि वह पचास अजार पर प्रतिय इकड मुवावजा तुरंत किसान को दे ताकि वह अपना छीवन्यापन कर सके उन्होंने कहा कि पूरे हर्याना में जिलास्तर पर उनके संगठन के द्वारा धरने पर दर्शन किये जाएंगे और मुवावजे की मां कि आर्वें जो इसी दिए वहारमार करता हो तर दर्णाला अजी की गालब आता है ति क्यों दर बादशी आप जो फसले वार्श से ब्रबाद हो चुकी है दर में की फसल तो सौट कि ख्याब हो दिया इसमें दानकी फसल भी ख्राब हो और जो दीमा कंपणि हैं और वह पिस अब इमें के नाम पे मिलता है मौज़ा के नाम पर देटी कुछ नहीं है आज हम आम आवजे की मांग कर रहा हैं पचास एरपति एक अकर मावजा दिया जाए 20 इस एरपति एकर मज़ूरू को मावजा मिले काऊगी मज़ूरों की काम काम ठाथ ठब हो जाएगा और एक बड़ जो पकड़ी समाल जटा किसांसी का रस्मी की रहा है हमने अलाम कर दिया कि हर डीसी दफ्तर का मगराज करेंगे और एक बड़ी लड़ाई हर्याना के अंतर किसां देंगे जब तक यह जीतनी होगी तब तक यह अंदोलन चलेगा तो लड़ने वाले संग्ठन हैं उनको साथ ल मेरा जारी है